Welcome to my channel. आज इस लेक्चर में हम ग्रुप थ्योरी से रिलेटेड एक थ्योरम करने जा रहे हैं। स्टेटमेंट है the order of every element of a finite group is a divisor of order of a group, right. हमें क्या प्रूव करना है कि अगर हमारे पास में कोई भी एक फाइनाइट ग्रुप जी दिया गया है, राइट, और उसका कोई भी एक एलिमेंट ए मान लिया, राइट, तो हमें ये प्रूव करना है कि जो ऑर्डर ऑफ ए है वो डिवाइड किसको करेगा, ऑर्डर ऑफ ग्रुप को डिवाइड करता है। ये चीज़ हमें प्रूव करनी है। तो हमने माना कि जी अपना एक ग्रुप है और एक एलिमेंट ए है वो कम से कम एक एलिमेंट जो आइडेंटिटी से अलग है, अदर देन दी आइडेंटिटी है, वो तो अपना ग्रुप में जी में बिलोंग करेगा, जी अपना ग्रुप है। और हमने क्या मान लिया कि एच है वो एक साइक्लिक सब ग्रुप मान लिया जी का, जनरेटेड बाय ए। जी अपना कोई भी एक ग्रुप है जिसमें कम से कम एक एलिमेंट ए जो अदर देन दी आइडेंटिटी है वो बिलोंग कर रहा है जी को, और हमने एच है वो अपना एक साइक्लिक सब ग्रुप मान लिया जी का जो कि ए के द्वारा जनरेटेड है, राइट। अब यहाँ से देखो कि जो साइक्लिक एक प्रॉपर्टी होती है कि अगर हमारे पास में कोई ग्रुप साइक्लिक है तो ऑर्डर ऑफ ग्रुप और ऑर्डर ऑफ जनरेटर सेम होता है, क्योंकि अगर हमारे पास में कोई साइक्लिक ग्रुप है तो उसका ऑर्डर ऑफ ग्रुप और ऑर्डर ऑफ जनरेटर सेम होता है। तो उसकी प्रॉपर्टी से हम क्या लिख सकते हैं, ऑर्डर ऑफ ए है वो किसके इक्वल आएगा, ऑर्डर ऑफ एच के इक्वल आएगा। फर्स्ट इक्वेशन हमारी बन गई। और लैग्रांजिस थ्योरम का हमने प्रूफ कर रखा है, वो क्या कहती है कि ऑर्डर ऑफ सब ग्रुप है वो ऑर्डर ऑफ ग्रुप को डिवाइड करता है। लैग्रांजिस थ्योरम से हम लिख सकते हैं कि ऑर्डर ऑफ सब ग्रुप है वो डिवाइड करता है ऑर्डर ऑफ ग्रुप को, और ऑर्डर ऑफ सब ग्रुप किसके इक्वल है, ऑर्डर ऑफ ए के इक्वल है, तो ऑर्डर ऑफ एलिमेंट आ गया। तो हमने क्या प्रूव कर दिया कि जो ऑर्डर ऑफ एलिमेंट ए है वो डिवाइड किसको करता है, ऑर्डर ऑफ ग्रुप को डिवाइड करता है। Thank you.